नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है। एक अलग सी ही खबर आ रही है इस समय jaisalmer से, और खबर का अगर आप हेडिंग पढ़ना चाहें तो आपके सामने लिखा हुआ है, Rajasthan Pakistan से jaisalmer आए हिंदुओं का उजड़ा आशियाना, IAS Tina Dabi के आदेश पर चला बुलडोजर। ये बात सिर्फ एक ias ऑफिसर की नहीं है, ये बात सिर्फ एक सरकार की नहीं है, ये बात है कि ऐसी घटनाएं पहली बार नहीं होती आई हैं और शायद अगर इसको सुधारा नहीं गया तो आगे भी होती रहेंगी। आइए समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है और इसके लिए हम लोग कर क्या सकते हैं। तो jaisalmer से कुछ देर की दूरी पे आप देखेंगे Amarsagar वो एरिया है जहां पे Pakistan से आए हुए कुछ हिंदू, धर्म जिनका हिंदू था, वो रह रहे थे और इनके आशियानाओं पे जो बुलडोजर चलाया गया है, जिससे कहा जा रहा है, अगर आप इस पूरे इमेज को देखिए, वक्तव्य समझने की कोशिश करें तो लगभग they have been displaced, जमींदोज कर दिया गया है इनका मकान और लगभग लिखा है 50 से ज्यादा कच्चे मकानों को यूआईटी, जो कि वहां की इन्वेस्टमेंट और अर्बन को इंप्रूव करने के लिए एक ट्रस्ट है, वो वहां पे काम कर रही है, जिसको बुलडोजर से उसने इन सबको गिरा दिया मकानों को। लगभग 150 से ज्यादा महिला, पुरुष और बच्चे अब बेघर हो चुके हैं। प्रशासन का कहना है, जब पूछा गया तो डिफेंड करते हुए प्रशासन ये कहता है कि इनके खिलाफ कुछ कंप्लेंट्स आ रही थी और वहां पे एक तालाब है जिसके आसपास ये अनऑथोराइज्ड अपने आप को या इलीगल वहां पे अपने आप को व्यवस्था बनाने में लगे हुए थे, अपने घर बनाने में लगे हुए थे। वैसे देखा जाता है आमतौर पे कि कॉलोनीज जो स्लम एरिया से बनना चालू होती हैं वो कहीं ना कहीं इतना प्रेशर बना देती हैं कि फिर वो कहीं ना कहीं स्टैब्लिशमेंट बन जाता है और उसको सही कर दिया जाता है। हालांकि यहाँ पे तालाब के आसपास जब ऐसी चीजें बनाई जा रही थी, बार बार कंप्लेंट्स आ रही थी, जमीन की कीमत भी अच्छी खासी यहाँ बताई जाती है, तो सरकार की जमीन पे जब ये बनते हुए सरकारी लोगों ने देखा तो इसके खिलाफ आदेश दिया। पर आदेश देते समय क्या वो ये इस बात को देखे थे कि यहां रह कौन रहा है, आखिर ये लोग हैं कौन? और बहुत सही इस समय होगा ये डिस्कस करना जो आपके समक्ष इस समय लिखा हुआ है कि आखिर कौन है ये लोग, कहां से आते हैं ये लोग। सिर्फ मकान उजाड़ देना सरकारी काम नहीं। गवर्नेंस का मतलब सिर्फ ये नहीं कि आप किसी चीज को उजाड़ के खत्म कर दें, आपके पास सुविधाएं देने को क्या है, पहला प्रश्न ये है। किसी का मकान तोड़ देना सबसे आसान काम है और मकान देना, उसको कहीं पे व्यवस्थित रूप से बनाना सबसे मुश्किल काम माना जाता है इस गवर्नेंस में। तो आखिर किस हद तक ये सही हो रहा है और ऐसा हुआ क्यों, आखिर कौन है ये लोग और ये कहां से आते हैं? Pakistan तो सोर्स बन चुका है और भारत की तरफ से चले आते हैं, ऐसा पहली बार नहीं है। आपको बता दें, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने एक ऑनलाइन एप्लीकेशन चालू किया था, ये 2018 की बात है। It also made 16 collectors in 7 states accept the online applications to grant citizenship.
Pakistan में वो लोग बस रहे हैं जो वहां पे अत्याचार झेल रहे हैं और उनको चाहिए कि भारतीय नागरिकता मिल जाए, इंडियन सिटीजनशिप मिल जाए, और इसी के लिए वो बार बार गुहार लगाते आ रहे हैं। ये पहली बार नहीं हो रहा है, 1990 से भी चालू है, 2000 में भी हुआ, 2004 में भी हुआ, 5 में भी हुआ और लगातार ये प्रोसेस चल रहा है, पर आज तक ये एडहॉक प्रोसेस पे ही होता आया है। तो 18 में जब ऑनलाइन पोर्टल खोला गया तो लगभग Hindus, Christian, Sikh, Parsi, Jain, Buddhist from Pakistan, Afghanistan, Bangladesh, इन सबको बोला गया कि आप अप्लाई करो इंडियन सिटीजनशिप के लिए, आप ऑनलाइन फॉर्म भरो। 2021 में MHA empowered 13 more district collectors in 5 states, namely Chhattisgarh, Rajasthan, Gujarat, Haryana, Punjab, कि आप इनसे लो एप्लीकेशन और सिटीजनशिप देने की कार्यवाही चालू करो। इन सबको बल कहां से मिला हम आपको बता दें। From where they have got this बल इज, बल बताने से पहले एक चीज और डिस्कस कर लें कि 2004 और 5 में अगर आप जाएंगे तो कैंप्स लगाए जाते थे। अगर वहां पे किसी भी ऐसे रिलीजन का प्रोसिक्यूशन हो रहा है Pakistan में या अफगानिस्तान में और ये लोग उत्पीड़ित फील करते हैं तो इनके पास भारत का एक रास्ता दिखता है। भारत अपने सेक्युलर थिंग्स के लिए जाना जाता है और भारत जाना जाता है कि ऐसे लोगों को, वो अपने लोग हैं अगर, तो जरूर वेलकम करना चाहेगा। 2004-5 में कैंप लगाए गए थे जिसमें अराउंड 13,000 Pakistani Hindus got the Indian citizenship. But in the last 5 years, only 2,000 Pakistani Hindus were given the citizenship. The question is why? I will give you the answer also. ये वहां से आते कैसे हैं, पहले इस गौर पे इस पे सोचिएगा, इस पे गौर करिएगा। वो यहां से आते कैसे हैं? एक पासपोर्ट लेके। वो पासपोर्ट कैसा हो सकता है? लॉन्ग टर्म वीजा वाला, या हो सकता है किसी रिलीजियस चीजों में वो आते होंगे, 5 साल का लेके आते होंगे और लगभग वो 5 साल यहां गुजार के वापस जाते हैं क्योंकि उनको यहां पे सिटीजनशिप तब तक मिल ही नहीं पाती है। सोचिएगा, 5 साल तक भी सिटीजनशिप नहीं मिली और ये फिर वापस जाते हैं। वहां की मीडिया उनको परेड करवाती है, दिखाती कि देखो भारत ने तुम्हें ठुकरा दिया, वापस भेज दिया। इस बात का हमें भी चोट लगती है और हमको भी कहीं ना कहीं घबराहट इन बातों से होती है। पर ये काम जितना आसानी से हो जाना चाहिए था इतनी आसानी से होता नहीं है। अब जब तक वो पाकिस्तानी वापस वीजा के लिए अप्लाई करना चाहते, पासपोर्ट के लिए अप्लाई करना चाहते, तब तक उनका वीजा एक्सपायर या पासपोर्ट एक्सपायर। अब अगर उन्हें पता है कि ये पहले भी जा चुका है तो वो इतनी बड़ी बड़ी फीस रखते हैं कि देना मुश्किल हो जाता है उनके लिए। पैसे से भी कटते हैं, देश से भी कटते हैं, अपने बच्चों को, अपने परिवार को लेके बस वो घूमते रहते हैं। और ये सच्चाई अगर थोड़ा देर कोई समझ लेगा अधिकारी तो उसके दिल में बैठ जाएगी कि मुझे क्या एक्शन लेना चाहिए। खैर, आपको बता दें 2015 में MHA, ministry of home affairs ने अमेंड किया था citizenship rules and legalize the stay of foreign migrants belonging to 6 communities. याद रखिएगा 6 communities who had entered India on और बिफोर दिसंबर 2014।
क्योंकि अब उनको वापस बुलाया जा रहा था, वीजा तो खत्म हो रहा था उनका, तो क्या किया इन्होंने, लीगलाइज कर दिया कि कोई बात नहीं, जो पहले आए हैं ड्यू टू प्रोसिक्यूशन अगर आप यहाँ पे आए हैं तो आप अब रहें, यहाँ कोई दिक्कत नहीं है। तो कहीं ना कहीं लीगलाइज कर दिया गया था उनका stay. Person seeking refuge in India either come on long term visa, जो हमने आपको बताया, और pilgrim visas. LTVs given for 5 years are a precursor to the citizenship. तो ये सिटीजनशिप ढूंढते ढूंढते, नागरिकता ढूंढते ढूंढते अलग अलग तरीकों से अंदर आने की कोशिश करते हैं, पैसा भी देते हैं वहां Pakistan हाई कमीशन में, यहाँ आते भी हैं, पर यहाँ आने के बावजूद भी बहुत ऐसे लोग हैं जो वापस लौटा दिए जाते हैं और ये न्यूज़ बनती रहती है। खैर, लौटा देना एक बात है, पर घर तोड़ देना और उनको वहां पे बसने ना देना, जिनसे आपने ऑलरेडी सिटीजनशिप का राइट छीनी रखा था, आपने दिया ही नहीं, कोई भी प्रोसेस हो, कोई भी प्रोसेस हो, I am not naming someone, कोई भी प्रोसेस हो आपने नहीं दिया, और अगर आप अब उनके खिलाफ उनकी राइट्स भी छीन रहे हैं तो कहीं ना कहीं चोट तो लगेगी। 2019 में एक अमेंडमेंट आता है, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट। इसने क्या इंसर्ट किया, दिसंबर 31 2014 as the cut off date for the members of the Hindu, Buddhist, Christian, Parsi, Jain and Sikh communities from Pakistan, Bangladesh and Afghanistan to be eligible to get the Indian citizenship. आप एक देख सकते हैं कि एक समुदाय को पूरा यहां से अलूफ कर दिया गया, वो यहां नहीं है। It will not apply to tribal areas of Assam, Meghalaya, Mizoram and Tripura as included in the sixth schedule of the Constitution and to Arunachal Pradesh, Mizoram and Nagaland, which are protected by the Inner Line Permit. All cases against a non-Muslim illegal migrant before any authority, including foreigners, tribunals or courts, shall stand abated. तो कोई भी ऐसा अगर लग रहा था कि जुर्म जिस हिसाब से हमने डिफाइन किया था कि इलीगल माइग्रेशन अगर आप इसको कंसिडर कर रहे थे, तो अब उसको लीगलाइज कर दिया गया था। It will enable a person who does not have a proof of birth of his parents in support of his being of Indian origin to apply for citizenship. और इसने रिड्यूस कर दिया गया था mandatory requirement of 12 years stay to 5 years. 5 साल के लिए वीजा लेके वो लोग इसीलिए आते थे ताकि यहां पे आके उनको सिटीजनशिप मिल जाए। तो 2019 का ये अमेंडमेंट है जिसने किसको अमेंड किया है, citizenship act of 1955 to make illegal immigrants who are Hindu, Sikh, Buddhist, Jains and Parsis and Christians from Afghanistan, Bangladesh and Pakistan who entered, ये डेट याद रखिएगा दिसंबर 31 2014 कट ऑफ डेट घोषित की जाती है। पर मुद्दा यह है कि जब आप उनको फैसिलिटी दे ही नहीं पा रहे, 2000 से अभी तक अगर आप देखें तो सिर्फ कुछ लोगों को ही दी जा, जा चुकी है इंडियन सिटीजनशिप, बाकी लोगों को नहीं दी गई है। पहले कैंप्स लगा के दिया जाता था, तेरह तेरह हजार लोगों को दिया गया था। कहीं ना कहीं गवर्नेंस डेफिसिट तो देखने को मिलता है। यहां पे सिर्फ एक सरकार नहीं, आपको बता दें यहां राज्य सरकार के साथ साथ सेंट्रल गवर्नमेंट भी जिम्मेदार है और हर वो व्यक्ति जिम्मेदार है जो शायद इस काम को बेहतरीन तरीके से नहीं कर पा रहा है। तो जितने अधिकारी जो बॉर्डर एरिया में लगे हैं उनका ये दायित्व तो पहले बनता है कि इन चीजों पे गौर करें, क्योंकि नागरिकता के बिना लगभग वैसा ही हालत होता है कि आपके पास थाली तो है पर उस थाली में खाने के लिए कुछ भी नहीं डला हुआ है। नागरिकता के बिना आपका शरीर तो है पर वो आत्मा अंदर की जो है वो दिखाई नहीं देती है। इसलिए इस बात को समझना होगा बहुत गंभीर तरीके से।
अधिकारी जो एक्सपीरियंस्ड हो शायद उनको इस केस को देना चाहिए, वो बेहतर समझ पाएंगे इस चीज़ को। और कई बार कई बार सेलिब्रिटी कल्चर भी लोगों का बन जाता है आजकल तो, और इसीलिए उस दौरान वो सोचते हैं कि मेरे एक्शन से शायद कुछ ऐसा ही होगा जिससे फिर से मैं अगर कहीं आ सकूं, तो कई बार ऐसा देखने को मिलता है। खैर, what is in this case I would not comment, पर कई बार देखने को मिलता है। हालांकि ias एक सर्विस है, इसमें सेलिब्रिटी का कोई रोल नहीं होना चाहिए। आपको जब तक दूसरे की आप कंपैशनेट फीलिंग नहीं ले सकते तब तक आप भले ही किसी भी ओहदे पे हो, कहीं पे भी हो, वो आपको उस नज़र से देखा नहीं जा पाएगा। खैर, यहाँ पे अब घर तो तोड़ दिए गए हैं और सिटीजनशिप की बात अभी की नहीं जा रही है। देखते हैं कितने दिन में सरकार जागती है या इन लोगों को, क्योंकि हमने खुद उनको बुलाया था, हमने खुद अमेंडमेंट किया था और खुद ऑनलाइन एप्लीकेशन चालू किया था, और अगर इसके बावजूद भी हम नहीं दे पा रहे हैं क्योंकि पासपोर्ट की हो सकता है दिक्कत हो, हो सकता है उनके पास कोई पेपर ना हो, ये सब दिक्कतें हो सकती हैं। पर हमने अगर ये प्रोसेस चालू किया है तो ये हमारा दायित्व कि हमें जो भी हमारे हिंदू, सिख, क्रिश्चियन, पारसी जो भी वहां से आ रहे हैं, जो वहां पे उत्पीड़ित फील करते हैं, उन्हें हमें कुछ ना कुछ सिटीजनशिप राइट जरूर देना चाहिए, ये हमारा मानना है। खैर, आपको बता दें कि अगर ऐसे ही चीज़ों में आप समझने के लिए मिलना चाहेंगे हमसे तो प्लस क्लासेस भी हैं, ऑफलाइन क्लासेस भी हैं, और आप जब ऑफर लेने जाएं तो याद रखिएगा हमारे बहुत सारे एक्सटेंशन ऑफर भी चलते हैं, जैसा कि एक ये चल रहा है आपके सामने मौजूद है। आपको करना बस ये है कि सीएमसी कोड लगाना है। और अगर आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ना चाहते हैं तो हम आपको बता दें, चंद्रमौली आप लिखेंगे और उसके आगे एसआईआर लगा देंगे तो आपको हम टेलीग्राम पे भी मिल जाएंगे। 18 महीने में 6 महीने का आपको एक्सटेंशन मिल सकता है सीएमसी कोड पे, 24 महीने में एक साल का एक्सटेंशन मिलेगा। और यही हमारा Unacademy प्रॉमिस है जो हम आपसे करना चाहते हैं कि 2 साल आप तैयारी करिए हमारे साथ, और अगर आपका नहीं होता है बाई चांस, हम आपके साथ एक साल खड़े रहेंगे आपकी मदद करने के लिए। यही है वो प्रॉमिस जो हम आपसे करना चाहते हैं। प्रीलिम्स आप निकालिए, मेंस हमारे ऊपर, मेंस आप निकालिए, इंटरव्यू हमारे ऊपर, और हम आपका पूरा कराएंगे। और अगर आपका नहीं हुआ तो हम पूरा एक्सटेंशन आपको देंगे, हम आपके साथ फिर भी रहेंगे। तो यही आपका एक्सटेंशन है, सीएमसी कोड लगा के आप इस पर भी ले सकते हैं, कोई भी सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हैं। तो बैचेस अब ऑलरेडी स्टार्टेड, 11 तारीख से आरंभ हो चुका है। लक्ष्य बैच आपको बता दें ये 18 तारीख से आने वाला है, 18 मई से आने वाला है, आप इसमें भी जुड़ सकते हैं। पूरा पैसा एक बार नहीं देना होता, आप ईएमआई बना के भी दे सकते हो। और ये टेस्ट है, टेस्ट देते रहिएगा। कल एक 18 तारीख को टेस्ट होने वाला है, you can give this test. इसको स्कैन कर लीजिए और वहां पे सीएमसी कोड आप जैसे ही डालेंगे एनरोल हो जाएगा। और आपको ऑफलाइन अगर चाहिए तो स्वागत है आपका दिल्ली के करोल बाग में। We are going to meet you there, counsel you and give you everything for UPSC academically. इसका भी अगर आप देखें तो प्राइस 1,20,000 है, पर आप जैसे ही सीएमसी कोड लगाएंगे, सीएमसी कोड आपको 20% ऑफ यहाँ पे भी मिल जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद सुनने के लिए। Thank you so much, take care, जय हिंद, बाय बाय।